आप एक बर ज़र आईटी पर व्यू दीजे क्योंकि हम देख रहे हैं कि आज हम सुबर चर्चा भी कर रहे थे कि तमाम कंप्रीज अपने गाइडिन्स में कट होती की है आगे थोड़े से कमजोर भविश्य की उम्मीद भी है आज हम देख रहे हैं कि विप्रो ड्रैक कर रहा किस तरह का लग़रा आपको आईटी सेटर का सेटप इंडेक्स के लेवल पर भी और स्टॉक्स मेंगर आप कुछ पॉइंट आउट करना चाहें तो तो अपने को काफी आगे का सोचना पड़ेगा क्योंकि पिछले साल आईटी ने काफी सेलिंग देखी और काफी यह जो नेगेटिव नियूस फ्लोज हैं ग्रोथ को लेके काफी हद तक डिसकाउंट हो चुके थे तो एक धीरे से हमनों रिकवरी तो देखिए पिछले दो म में में के महीने से वीकेंड क्लियरली सी कि आईटी इंडेक्स उपर की तरफ धीरे-धीरे बढ़ रहा है जून में कुछ हिसाब से बादार नहीं है सोचा कि शायद वर्स्ट हो चुका है सेक्टर का फिर भी एक और में कुछ तक नेगेटिव हैं बट ब्रॉडली अगर मैं वीकली या मंत्री डिखली पर जाओंगा तो ट्रेंड रिवर्सल्स नहीं है ओके ओवरॉल थी के शौट टम में करेक्शिन हमने देख लिया रिजल्ट के आते हुए मगर ओवरॉल जो ट्रेंड है आईटी इंडेक्स का में से वह हायर बॉटम बनाता जा रहा है हर बार मतल बाजार यह सोच रहे कि ठीक है शौट टम में रिजर्स खराब हैं बट एक साल आगे जाते हुए क्या ग्लोबिल मार्केट्स ग्लोबिल ग्रोथ यहां से पिक अप होगा और अगर होगा तो फिर आईटी सेक्टर को बिजनेस जो है वो जादा भी मिल सकता है जाते हुए त क्योंकि यहां ग्रोथ स्लो है तो इस सेक्टर को क्यों आप महत्वद होगे पूरे पूर्टफोलियो के ऐलोकेशन में काफी आप फंड मैनेजर से अगर बात कर रहें तो उन्होंने आपको यह बताया होगा कि आईटी सेक्टर पे ऐलोकेशन कहीं पे कई लोगों ने कम कर है और यह शाहिद रह सकता है क्योंकि अपवर्ट ट्रेंड होना एक चीज है बाजार के साथ और दूसरी चीज है कि आप किस हद तक स्पीड से बढ़ रहे हो इस सेक्टर को आप आलोकेशन ज्यादा दोगे कि कम दोगे तो वह चीज चाहिए लाज कैप इस यह दिखाती है कि कम देंगे वेटज कुछ इंडिविजिल स्टॉक्स हैं जो आउट परफॉर्म कर रहे हैं उन पे शाहिद ध्यान दे कोई तो यूल आफ टो बी वेरी वेरी फोकिस्ट की कौन से शेर्स आप आप आइटी सेक्टर के अंदर अपने पोर्टफोलियों में रखना चाहते है बहुती नेरो लिस्ट होगा दो तीन कंपनियों का शाहिद और वो भी लाज कैप में नहीं शाहिद मिट कैप में आइटी अफकॉर्स लागिंग से इंप्रूविंग स्पेस में आया लेकिन सेलेक्टिव होना होगा मिटकैप आइटी को यह भी थोड़ा सा प्रिफर करेंगे आप रोहित रोहित रियल एस्टेट स्पेस पर भी बताया है वो वो स्पेस भी लीडिंग स्पेस है और इंफा प्रबबली मेंट स्मॉल कैप इंडाइस इसमें आ सकते हैं और लास्ली एकिंग प्यास्यू बैंक इंडेक्स वापिस हल्का सा पॉसिटिव हुआ है यह और कोटली बेसे इस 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 और परफॉर्मिंग सेक्टर्स रिसेंटली पहले फार्मा चल रहा था और उसके रहता है वो मेडियम तर्म में भी बना रहता है तो मेरा सेंसे कि अगर यहां से जहां से भी बाजार समभल के उपर की तरफ चलेगा फोकस हमारा इन इन सेक्टर्स पे रहना चाहिए डाइस रियाल्टी आपने मेंचिन किया आटो और मिदें स्मॉल कैप्स में भी अभी तक का ट्रेंड खतम नहीं हुआ है और पिस यू बैंक्स अधिक अल अव देमा शुएंग सम्काइंड ऑ स्ट्रेंट टोडे जो की इंडिकेट कर रहे कि आगे भी इन वे फोकस रखना ज़रूरी है